तो आज का मेन रूप से टॉपिक जो है वो AVERAGE और फिर आपका आयु, ये दोनों टॉपिक आज आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपका time and work, time and distance, profit loss, उसके बाद सी आई, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि इस मंथ के लास्ट तक आपका मैथ भी कंप्लीट हो जाएगा और रीजनिंग का जो क्लास है वो दो तीन क्लास में कंप्लीट हो जाएगा। तो मैथ रीजनिंग कंप्लीट हो जाएगा तो मैक्सिमम जो पोर्शन है हमारा, ठीक है, तो मेन टाइम मैथ रीजनिंग का ही है। मैथ रीजनिंग कंप्लीट होगा। हिस्ट्री हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बिहार स्पेशल ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है कॉन्टेंट्स में सारा। उसके बाद हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, प्रैक्टिस सेट करेंगे, ठीक है। और हिंदी बचा है तो हिंदी दो तीन क्लास का है, दो तीन क्लास अच्छे से अगर लेंगे दो दो घंटे का तो वो भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका करंट अफेयर्स है, तो करंट अफेयर्स जब हम लोग सेट बनाएंगे या बीच बीच में आपका करंट अफेयर्स कराते रहेंगे, ठीक है। तो जितना भी हमने अभी तक पढ़ा दिया है, ठीक है, उसको आप लोग बार बार रिवीजन कीजिए, उसको मत छोड़िएगा, ठीक है। क्योंकि आपका जो मेन मेन जो टॉपिक है वो आपको हमने शुरुआत में ही पढ़ा दिया था। अभी जैसे जो भी है तो ये सब आपका इसलिए हम बैकग्राउंड बना देते हैं कि कहीं अगर डीपली क्वेश्चन पूछा जाए, अच्छा क्वेश्चन पूछ दे मैथ में, तो उस समय भी आप लोग घबराइए नहीं, चूंकि आपका बनाया हुआ रहेगा, कॉन्फिडेंस में रहेंगे तो आप आसानी से बना लीजिएगा, ठीक है। तो ये सब बैकअप के लिए हम लोग कर रहे हैं। बाकी मुझे उम्मीद है कि आपके जो क्वेश्चंस होंगे वो परसेंटेज, नंबर सिस्टम, वर्गमूल, घनमूल, घातांक करनी, वहीं सबसे आपको घुमा फिरा के बीस क्वेश्चन देगा। अगर इधर भी देता है टेंशन की बात नहीं है, आप लोग अच्छे से बनाए ही हैं औसत सब टॉपिक ही आप लोग अच्छे से पढ़ रहे हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। इसीलिए बिल्कुल कॉन्फिडेंस में आपको रहना होगा, कॉन्फिडेंस कभी लूज नहीं कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि कॉन्फिडेंस से ही आपका रिजल्ट बनने वाला है, ठीक है। मेहनत कीजिए, कॉन्फिडेंस रहेगा, मेहनत करने से फिर कॉन्फिडेंस आएगा। क्योंकि निगेटिव मार्किंग है तो इसलिए डर ज़्यादा रहता है, तो कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा तो आप बना नहीं पाइएगा, तो ये सबसे बड़ी बात होगी। चलिए, ये सब हम लोगों ने कर लिया था, ये सब हमने अच्छे से बता दिया था। लास्ट के कुछ क्वेश्चन जैसे यहाँ पे है, ठीक है, ये क्वेश्चन हमने छोड़ दिया था आप लोग को दिमाग लगाने के लिए, आप लोग दिमाग लगाइए और बनाइए, बताइए इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर दस का, क्वेश्चन नंबर दस का क्या होगा, चलिए हम ही बता देते हैं। किसी वर्ग के एक छात्र को सड़सठ अंक और दूसरे छात्र को बत्तीस अंक प्राप्त होता है। गलती से सड़सठ के बदले क्या हो जाता है, छिहत्तर, और बत्तीस के बदले क्या हो जाता है आपका तेईस। तो गौर कीजिए, यहाँ पे गौर करने वाली बात है, सड़सठ सही था, सही अंक उसको लिखना कितना था, सड़सठ, और लिख गलत से, गलती से क्या लिख दिया, गलती से क्या, क्या लिख दिया उसको, छिहत्तर। एक ये गलती किया, एक जगह बत्तीस लिखना था उसको क्या लिख दिया, तेईस लिख दिया। अब गलती कितना अंक जोड़ करके हुआ, छः तीन नौ, सात दो नौ, सही कितना अंक हुआ, सात दो नौ छः तीन, यानी वो तो कोई दिक्कत नहीं है, निन्यानवे ही लिख दिया है वो, टोटल योगफल तो निन्यानवे हो रहा है दोनों में, इसीलिए कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा। ऑप्शन नंबर तीन आंसर हो जाएगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा। क्योंकि उसने जो गलती लिखा उसको जो योगफल कर लिया, जो सही लिखा उसको हमने योगफल कर लिया, दोनों आपका क्या हो गया, बराबर हो गया, इसीलिए कोई गलती मतलब उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा उसके गलती होने से रिजल्ट पे। अब ये शायद हमने बता दिया था कि एक कक्षा में 25 छात्रों का औसत कितना है, 10 वर्ष, तो कुल कितना हो जाएगा, 25 गुने 10 कर लीजिए, यानी 250 हो गया कुल, कितने का, 25 का। तो यदि एक अध्यापक आ गए तो वो 26 हो गया। अब औसत में कितने की वृद्धि होगी, तो एक बढ़ गया, यानी अब कितना होगा, एक अध्यापक आ गए तो टोटल 26 हो गए, क्योंकि 25 छात्र एक अध्यापक 26 और एक बढ़ जाता है 10 एक ग्यारह, इसको गुना कर लीजिए, ठीक है। तो 26 गुने ग्यारह हम लोग शायद कल किए थे ये क्वेश्चन, ठीक है, छः एकम छः, दो एकम दो, छः आठ और दो एकम दो, ये कितना हो गया, दो सौ छियासी, ठीक है। तो यहाँ पर दो सौ छियासी हो गया, तो यहाँ पर यही अध्यापक का कितना हो गया, तो यही जो आपका घटा लेंगे, जो पहले विद्यार्थी वाला होगा दो सौ छियासी माइनस जो दस विद्यार्थी का औसत था, पच्चीस गुने दस दो सौ पचास, दो सौ पचास घटा लिए तो क्या हो गया, छत्तीस वर्ष। तो यही आपका आंसर हो गया था छत्तीस, पिछले क्लास में भी हमने बता दिया था। अब उसी प्रकार से यहाँ पे क्वेश्चन है, सेम टू सेम है, क्वेश्चन नंबर बारह बनाइए, सेम है। चौंतीस छात्रों का निकाल लीजिए, औसत गुना कर लीजिए और फिर क्या कीजिए, उसमें 500 ग्राम बढ़ा लीजिए, तो वो क्या हो जाएगा, सैतालीस हो जाएगा। और कितना, यदि अध्यापक के बाद तो एक बढ़ गया तो 35 गुने आप कर लीजिए सैतालीस और उधर कर लीजिए चौंतीस गुने छियालीस दशमलव पाँच, दोनों का वैल्यू निकाल के बड़ा में छोटा घटा लीजिए, वही आपका अध्यापक का आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह बना लीजिए। चूंकि एक ही बढ़ा ना, एक्स्ट्रा बढ़ा अध्यापक, तो पहले से चौंतीस छात्र का औसत दिया हुआ है, तो चौंतीस छात्र का जो है कुल कुल भार कितना हो जाएगा, कुल भार कितना हो जाएगा, तो कुल भार हो गया छियालीस दशमलव पांच गुने चौंतीस, ठीक है। वैल्यू निकाल लीजिए, कर लेते हैं, पांच चौका बीस का जीरो बाकी दो, छह चौक चौबीस, दो छब्बीस का छह बाकी दो, चार चौक सोलह, दो अठारह, पाँच तीन पंद्रह का पाँच बाकी एक, तीन अठारह एक उन्नीस का नौ बाकी एक, चार तीन बारह एक तेरह, जीरो छः पाँच ग्यारह के एक बाकी एक, नौ आठ सत्रह एक अठारह का आठ बाकी एक, तीन एक चार एक पाँच, ये कितना हो गया आपका पंद्रह सौ इक्यासी, ठीक है। दशमलव बैठा देंगे वन फाइव एट वन। अब देखिए इसमें क्या कीजिएगा, फिर 500 ग्राम बढ़ा दिया गया तो अब हो गया एक अध्यापक मिला के अब 35 हो गया, 35 का कितना हो गया सैतालीस, तो 35 गुने सैतालीस कर लीजिए, सात पच्चीस पैंतीस का पाँच, बाकी तीन, सत्या इक्कीस और पाँच चौक बीस और इक्कीस, इकतालीस, तीन चौवालीस का चार, बाकी चार, चार तिया बारह, चार, सोलह। ये हो गया आपका सोलह सौ पैंतालीस। ये कितना हो गया? सोलह सौ पैंतालीस। तो बड़ा में से छोटा घटा लीजिए, तो सोलह सौ पैंतालीस में से पंद्रह सौ इक्यासी को घटा देते हैं सामने सामने, पाँच में से एक गया चार, चौदह में से आठ गया छः, ठीक है, ये कट गया चौसठ, चौसठ के जी ग्राम। कितना हो गया? चौसठ किलोग्राम। कोई दिक्कत भी है कि नहीं? कोई दिक्कत भी है? उसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन भी है, इसलिए हमने छोड़ दिया, मुझे लगा आप लोग बना लेंगे, ठीक है। एक कस्बा, कस्बा या गांव जिसको बोलते हैं, पंद्रह लड़कों का औसत कितना? ग्यारह। तो कुल निकाल लीजिए, कुल कितना हो जाएगा? पंद्रह गुने ग्यारह। यदि नौ वर्षीय लड़के पांच लड़के कक्षा में पढ़े, नौ पचे पैंतालीस और ऐड हो गया, तो औसत नया का कितना हो जाएगा? तो कक्षा में कुल औसत तो पंद्रह गुने ग्यारह पहले से था, ठीक है, और उसमें नौ वर्ष का जो लड़का है पांच को और एंट्री मार गया, तो नौ गुने पांच, अब बटे टोटल औसत कितना हो गया, भाग कितना दे देंगे पंद्रह ये, फिर बाद में कितना है पांच लड़का, तो पंद्रह पांच क्या हो गया, पंद्रह प्लस पांच बीस हो गया, आप बीस से भाग दे दीजिए तब औसत निकल जाएगा ना। तो पंद्रह गुने ग्यारह कीजिए, पांच एकम पांच, एक एकम एक सौ पैंसठ प्लस नौ पचे पैंतालीस बटे बीस, तो एक सौ पैंसठ और पैंतालीस कीजिए, पाँच पाँच दस का जीरो, बाकी एक, छः चार दस एक ग्यारह एक, एक बाकी एक, एक एक दो बटे बीस, इक्कीस बटे दो, इक्कीस बटे दो को क्या लिख सकते हैं, साढ़े दस, टेन पॉइंट फाइव। हाँ, क्वेश्चन नंबर चौदह इंपॉर्टेंट है, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, निश्चित तौर पे इस तरह के क्वेश्चन पूछे भी गए हैं और पूछे जा सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हम लोग कर लेते हैं। एक क्रिकेट खिलाड़ी नौ पारियां खेलता है, कुछ औसत मान के चलते हैं कोई एक्स रन के औसत से बना है, तो नौ पारियां खेल लिया तो नौ एक्स टोटल रन बना लिया मान के चलिए, क्योंकि बोला एक क्रिकेट खिलाड़ी नौ पारियां खेलता है और उसमें वह कुछ औसत रन बनाता है, मान लेते हैं एक्स के औसत से नौ बार खेला तो नौ एक्स बना दिया टोटल रन। उसके बाद वो जो दसवीं पारी खेलता है तो उसमें सौ रन बना देता है। अब वो क्या कितना दसवीं पारी जब खेला तो सौ रन मार दिया, उसको जोड़ दिए, इस प्रकार उसका औसत रन आठ बढ़ जाता है। तो टोटल पारी कितना खेला तो नौ एक दस पारी, दस पारी में औसत पहले एक्स था तो अब कितना हो गया एक्स प्लस एट, चूंकि आठ रन बढ़ जाता है। क्या बोला, चूंकि हमने शुरुआत में मान लिया, माना कि माना कि खिलाड़ी के द्वारा द्वारा औसत औसत रन जो है एक्स बनाया जा रहा है, ठीक है। तो पहले वो नौ बार खेला, नौ पारी खेला तो नौ एक्स बनाया, फिर दसवां पारी में शतक मार दिया, सेंचुरी मार दिया, ठीक है। तो टोटल दस पारी खेल लिया। तो ओवरऑल बोला कि जब दस पारी हो जाए तो उसका औसत जो पहले था एक्स, उसमें आठ वृद्धि हो जाता है, तो एक्स प्लस एट कर दिए, बस बना लीजिए, आंसर आ जाएगा। Nine x plus hundred equal to, ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, दस अठे अस्सी, तो इधर ले जाइए तो नौ एक्स, एक्स इक्वल टू यहाँ पे क्या आ गया ट्वेंटी, एक्स बराबर क्या हो गया ट्वेंटी, ठीक है। तो नया औसत क्या हो गया ट्वेंटी एट, चूंकि ये पुराना औसत था ना शुरुआत का, तो अब कितना हो गया, चूंकि अब एक्स प्लस एट है तो यानी बीस प्लस आठ, यानी अभी जो औसत है उसका अट्ठाईस। नयका औसत पूछ रहा है तो नयका तो एक्स प्लस आठ हो गया था ना, बीस नहीं होगा अट्ठाईस होगा। नया औसत पूछ रहा है, नया औसत पूछ रहा है, ये कैसे होगा, बीस नहीं होगा अट्ठाईस होगा ना, क्योंकि नया औसत तो औसत पुराने वाले जो पहले बना रहा था दसवीं पारी में सेंचुरी मारने के बाद आठ रन बढ़ जाता है ना, तो नया औसत, नया औसत पूछ रहा है तो अट्ठाईस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइएगा, थोड़ा सा इसको भी उसी तरीका से बनाना है, ऐसे दिमाग लगाइएगा तो बन जाएगा। ये इस टाइप का भी क्वेश्चन बीपीएससी एक बार पूछ चुका है, ठीक है। कब कहाँ पे कौन सा क्वेश्चन पूछ देगा कोई नहीं जान रहा है, ठीक है, कोई नहीं जान रहा है। जिस टाइप का पूछता है बस हम लोग उस पर अंदाजा लगाते हैं कि इस तरह का क्वेश्चन आपको मैथ में पूछ सकता है, ठीक है। Good evening, good evening to all, good evening. चलिए, अब बारिश हुआ होगा तो कुछ राहत होगा आप लोग को भी कि नहीं हुआ अभी भी? इधर तो थोड़ा बहुत हुआ है कल, ज्यादा नहीं हुआ लेकिन फिर भी राहत है अन्य दिन की अपेक्षा। Nine number sir, nine number नहीं बताए क्या आपको? सब क्वेश्चन ही। अच्छा, बारिश नहीं हुई है, अब ये घूम घूम के हो रही है, जिधर का ज्यादा डिमांड हो रहा है उधर पहले हो रहा है। जहां राजस्थान में बालू था, रेगिस्तान था, उसको डुबा दिया। औरंगाबाद आपका घर है? नहीं, औरंगाबाद में बारिश होती ही नहीं, बहुत कम होती है, न्यूनतम बारिश होता है औरंगाबाद में।
चलिए, हमारे जो आप लोग ग्रुप में हैं तो पूरे लगता है बिहार के लगभग सभी एरिया से लोग जुड़े हैं। नोटिफिकेशन का मैसेज दो तीन केस में नहीं जाता, या आपका मैसेज बॉक्स में जो है स्पेस नहीं होगा, पहला नंबर या दूसरा नेटवर्क इशू रहता है, तब उस केस में आपको नहीं जाता है। तो कोई बात नहीं, आपको टाइमिंग पता है तो उस टाइम पे आप लोग लाइव आ जाया कीजिए। चलिए अब देखिए यहाँ पर सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार का औसत कितना है, औसत कितना है तो इसको लिख लेंगे, सोम प्लस मंगल प्लस बुध प्लस बृहस्पति, इन सब का औसत कितना है अड़तीस, तो टोटल कितना हो गया अड़तीस गुने चार हो जाएगा, क्योंकि यही बटा चार करेंगे तो उधर चार से गुना हो जाता, तो टोटल इतना ही हो गया, अड़तीस गुने चार हो गया टोटल। ये समझ रहे हैं कि नहीं? अगर ये औसत हुआ तो औसत अगर करते तो ये बटा चार आता, और यही बटा चार उधर जाता है तो ये गुना में आ जाता है, इसीलिए हम डायरेक्ट अड़तीस गुने चार कर दे रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग समझिएगा बात को। अब हम इसको मिटाने के लिए तो इस इस पेज पे मिटता नहीं है, चलो फिर से हम लिख देते हैं, सोमवार प्लस मंगलवार प्लस बुध प्लस बृहस्पति, तो औसत आपका अड़तीस दिया है तो टोटल कितना हो गया अड़तीस गुने चार कर लेंगे, ठीक है। उसी प्रकार से मंगल बुध बृहस्पति शुक्र, मंगल प्लस बुध प्लस बृहस्पति प्लस शुक्र का औसत कितना दे दिया है चालीस, तो चालीस चौका कर लीजिए, चालीस गुने चार। अब हम क्या करेंगे, ये इक्वेशन एक हो गया, इक्वेशन दो, कुछ नहीं करना, काटने के लिए हम घटा देंगे, क्या करेंगे घटा देंगे, घटा देंगे बस। अब गौर कीजिए कौन कौन कटेगा, मंगल मंगल कट गया, बुध बुध कट गया, प्लस माइनस कट गया, अब बच क्या गया आपका सोमवार, तो सोमवार माइनस ये क्या बच गया शुक्रवार ना, शुक्रवार, सोमवार माइनस शुक्रवार इक्वल टू ये कितना हो गया बताइए, चार कॉमन ले लेंगे, अगर चार कॉमन ले लिए तो ये क्या हो गया आपका अड़तीस माइनस चालीस, तो माइनस दो माइनस दो तो चार दूनी आठ माइनस आठ, ठीक है।
तो लिख लेते हैं, सोमवार माइनस शुक्रवार इक्वल टू माइनस दो इंटू चार, तो माइनस आठ। यहाँ तक समझ गए। और यहाँ पर दिया यदि सोमवार का तापमान 30 डिग्री था, यहाँ 30 डिग्री कर लीजिए, तो 30 डिग्री माइनस शुक्रवार इक्वल टू माइनस आठ, ठीक है। तो ये माइनस जाएगा तो उधर हो गया माइनस, तो माइनस शुक्रवार माइनस शुक्रवार इक्वल टू माइनस आठ माइनस तीस माइनस अड़तीस, माइनस माइनस कट गया, तो शुक्रवार को कितना डिग्री हो गया, अड़तीस डिग्री। शुक्रवार को कितना हो गया, अड़तीस डिग्री। यही आंसर हो गया। शुक्रवार को क्या हो गया, अड़तीस डिग्री हो गया। बिल्कुल सही है, बस वही करना है कि नहीं कोई दिक्कत भी है बताइए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह सोलह भी इसी टाइप का है, बना लीजिएगा, बन जाएगा। चैप्टर को क्लोज करें, नेक्स्ट चैप्टर पे आ जाए, नेक्स्ट चैप्टर पे जाएं आप लोग जैसे बोलिए, क्योंकि मैथ को अब तेजी से कवर कीजिए, ठीक है। ऐसे ज़्यादा बचा नहीं है, हम अब हम लोग को मुश्किल से जो है सात आठ चैप्टर जो पढ़ने लायक है मैथ में। एक आपको प्रायिकता पढ़ा देंगे, प्रोबेबिलिटी, वो नाइन टेंथ वालों के लिए भी जरूरी है और आप लोग के लिए भी। मेंसुरेशन कई बार पूछ देता है, वो पढ़ा देंगे, क्षेत्रमिति। चैप्टर बदल देते हैं, ठीक है। तो मैथ का थोड़ा सा टाइम लग ही जाता है, लेकिन बहुत लोग समझदार थे कि बहुत शुरू में ही जुड़ गए थे क्लास से, तो उनको फायदा जरूर मिलेगा, क्योंकि उनके पास पूरा अच्छा टाइम मिल गया पढ़ने का। बाकी अभी भी लोग जुड़ते हैं बहुत ना के बराबर ही, लेकिन एक बात है कि अभी भी टाइम है आपके पास चालीस दिन के आसपास। अभी भी अगर आप सारा वीडियो या पूरा जो भी हमने पढ़ाया सेशन देख लिया जाए तो उनका भी रिजल्ट बन जाएगा, ठीक है। तो जो लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं आप लोग के आसपास हैं, अगर इंटरेस्ट दिखाते तो उनको, उनके लिए भी एक स्पेशल कोर्स ही हमने ला दिया है मात्र फाइव नाइन्टी नाइन में, ठीक है। न्यूनतम फीस में पूरा मैक्सिमम आउटपुट आप लेके चले जाइए। जितना हमने मेहनत किया है और आप लोगों ने जितना टाइम वेस्ट किया है इसके पीछे में, तो कम टाइम पे भी उनको मिल सकता है, बशर्ते थोड़ा सा एक्टिव रहेंगे तब, ठीक है। चलिए अब आते हैं एज पे आते हैं। जैसे जो लोग रेशियो समझ गए उनको कहीं अब कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। रेशियो ही मेन था, रेशियो और परसेंटेज। आज रीजनिंग का क्लास होगा ना, तो एनालॉजी जो है पूछिएगा उस समय।
वाह, तो जो लोग पहले से जुड़ गए उनको तो बहुत फायदा हुआ ही होगा, ठीक है। और आप लोग कला बहुत लोग जुड़े थे, क्लास शुरू होने से पहले ही जुड़ गए थे, ऑनलाइन क्लास तभी हमने स्टार्ट भी नहीं किया था, ठीक है। चलिए, बस जितना कहते हैं भरोसा करके उतना आप मेहनत करिए, देखिए रिजल्ट नहीं बनेगा तो फिर कहिएगा, ठीक है। ऐसा तो नहीं है, ठीक है, कि हमने आपका सिलेबस नहीं किया या नहीं करवा रहे हैं, ठीक है। और अन्य जगह जो पढ़ाई हो रहा होगा उनसे और मेरा कंपैरिजन कर लीजिएगा, ठीक है। वो लोग भले क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव पढ़ा दिया होगा, लेकिन ना कॉन्सेप्ट होगा ना बनने वाला। आपके पास कॉन्सेप्ट जरूर है और आप बना लीजिएगा जरूर बीपीएससी के क्वेश्चन, ठीक है। अंतर जरूर होगा, जब आप एग्जाम में बैठिएगा तब अनुभव कीजिएगा कि मेरे पढ़ाने का और अन्य टीचर के पढ़ाने में अंतर क्या है। चालीस स्टूडेंट थे तभी आप जुड़ गए थे? नहीं, हम चालीस स्टूडेंट थे तभी। अच्छा, चलिए, आप लोग भरोसा किए और जुड़े, बहुत ही कह सकते हैं उसके लिए आप लोग धन्यवाद के पात्र हैं। जुड़े तो आप लोग तो फायदा भी तो लिए, दो महीना आप लोग एक्स्ट्रा पढ़ लिए औरों की अपेक्षा। अभी बहुत लोग पांच पांच टीचर के द्वारा पढ़ा रहा है, लेकिन फिर भी सिलेबस कंप्लीट नहीं हो रहा है। मोबाइल पर सेंड किए हैं क्वेश्चन, नहीं वो थोड़ा सा मोबाइल मेरा स्विच ऑफ है, अभी ऑन करूंगा तो पढ़ा दूंगा, ठीक। चलिए बनाइए तो क्वेश्चन नंबर एक बना के देखिए, क्वेश्चन नंबर एक बना के देखिए। जुड़े हैं तो फायदा जरूर मिलेगा और बाद में भी जुड़े हैं उनको भी फायदा मिलेगा, ऐसी बात नहीं है। रिकॉर्डेड सेशन तो सारा है ही। हाँ, थोड़ा उनको जल्दी में पढ़ना पड़ेगा पूरा कॉन्सेप्ट को वन बाय वन, और लाइव सेशन में सारा कुछ डाला हुआ है, जैसे जैसे क्लास हुआ है तो उसको भी लगातार कंटिन्यू देख सकते हैं। तीन अनुपात दो निकाल, अरे काहे ही रो रही है इसको, काहे रुला रहा दिया कौन है? क्या बोली? छड़ी then दो इसको, उठो, उठ जाओ वहां पे, रो मत, तन उठा के उधर कर दो उसको, उठा कर दो अंदर। अरे उसको डंडा दे दो, सारी ले रहे हैं।
वो मारती है तब एक गो डंडा आँख में भोका लगे तो की करेगा? देखिए एक गो डंडा सबको मारती
और वो डंडा ले की करेगी तुम? आती तुम काटी थी लाइन क्या इन्वर्टर का?
पता नहीं अपने कट गया कैसे पलको गिरल है।
अपने कैसे पलक जाएगा कट जाएगा? हमको
पलक गिरल है कि नहीं देखिए ना लगल
कहाँ गिरल है पलक? पलक कैसे निकल गया? घुसा के अंदर घुसा के।
पेंसिल
हैं? पेंसिल निकाल रहा था।
है ढीला होला पता नहीं कैसे।
हैं?
कट जाइए छोड़ दीजिए।
साउंड जा रहा है प्रॉपर? साउंड जा रहा है? साउंड नहीं जा रहा है? देखिए तो अब साउंड नहीं जा रहा है, बिल्कुल नहीं जा रहा है।
अब देखिए तो साउंड जा रहा है, साउंड जा रहा है, हेलो चेक।